जी अस्सलाम वालेकुम जी। Chapter number one measurements physics first year, उसका नेक्स्ट टॉपिक है हमारा assessment of total uncertainty in calculations और इन द फाइनल रिजल्ट। तो इसको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। अच्छा बच, बच्चे इस टॉपिक में भी बहुत सारे बच्चों को मसला रहता है आ, इसकी इसकी कैलकुलेशंस के हवाले से या इसको असेस करने के हवाले से। तो मैंने इस टॉपिक को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट इस वीडियो में और नेक्स्ट पार्ट इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करूँगा जी। अच्छा, uncertainty क्या है? एब्सोल्यूट uncertainty या जिसे लीस्ट काउंट भी कहा था। तो आप अगर वीडियो पे देखेंगे तो ये ऊपर साइड पे एक आई का मार्क शो हो रहा है, तो इसके अंदर मैंने वो लिंक शेयर की हैं जिसमें हम पिछली वीडियोस में uncertainty की बात कर चुके हैं। ठीक है जी। Significant figures, uncertainties, precision, accuracy, इन कॉन्सेप्ट्स को ज़रा आप एक दफ़ा रिवाइज़ कर लीजिएगा तो ये जो है ये टॉपिक समझना आपके लिए आसान रहेगा। <clears throat> अच्छा जी, तो इसमें हमने जब किसी भी कैलकुलेशन में uncertainty अपीयर हो रही हो तो उसको फिर किस तरह से आप लोगों ने असेस करना है, इसको हम लोग आ, आ, जो है वो फ़िलहाल डिस्कशन कर रहे हैं कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन और multiplication और डिवीजन, इसमें हम किस तरह से इसको असेस करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ड्यूरिंग एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन हम किस तरह से अनसर्टेनिटीज़ जो होती हैं इनको देखते हैं। तो जनरली हम कहते हैं कि during addition and subtraction absolute uncertainties are added, जिन्हें लीस्ट काउंट भी कहते थे, दे आर एडेड. ठीक है, चाहे एडिशन हो या चाहे सब्ट्रैक्शन हो। जैसे ये ज़्यादा बेहतर एग्जांपल से क्लियर हो जाता है कि अगर आप ये देखें एक्स वन रीडिंग, तो ये टेन पॉइंट फाइव इसकी वैल्यू है और ये प्लस माइनस के साथ जो वैल्यू शो की हुई है ये है इसकी एब्सोल्यूट uncertainty या जिसे लीस्ट काउंट भी आप कहते हैं, ये इंस्ट्रूमेंट की होती है। तो ये ten point five plus minus point one, इसी तरह से एक्स टू है twenty six point eight plus minus point one. वो कहता है जी आप इन दोनों को माइनस करें, X two minus X one करें, तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट में से टेन पॉइंट फाइव को अगर आप माइनस करेंगे तो आंसर आता है सिक्सटीन पॉइंट थ्री। लेकिन पॉइंट वन को पॉइंट वन से माइनस नहीं करना, ठीक है जी। तो रूल यहाँ पर ये है कि एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटीज चाहे एडिशन हो या सब्ट्रैक्शन हो, ये हमेशा ऐड ही होंगी। तो point one into point one वो जब आप ऐड करेंगे दोनों को तो ज़ीरो पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है जी। इसी तरह एक और एग्जांपल मैंने यहाँ पे डिस्कस की है कि अगर एक रीडिंग ए है four plus minus two centimetre, दूसरी रीडिंग बी है three plus minus one centimetre, तो आप अगर सपोज इन दोनों को ऐड करते हैं तो ए प्लस बी का आंसर क्या आ रहा है जी, फोर प्लस थ्री सेवन और प्लस माइनस ये दोनों ऐड होके थ्री। अगर आप इन्हीं दोनों को माइनस करते हैं जी, ए माइनस बी करते हैं तो फोर माइनस थ्री का आंसर वन आ गया, लेकिन अनसर्टेनिटीज़ जो हैं इनकी वो स्टिल ऐड ही हो रही हैं, वो माइनस नहीं हो रही। तो two plus one again three answer आ गया जी। तो ये याद रखना है जी कि during addition and subtraction absolute uncertainties are added, ठीक है जी। अच्छा, अब दूसरा जो इसमें केस है वो है multiplication और डिवीजन का, कि multiplication और डिवीजन में हम लोग क्या देखते हैं। तो ड्यूरिंग multiplication एंड डिवीजन हम कहते हैं जी परसेंटेज अनसर्टेनिटीज़ आर एडेड, ठीक है जी। तो जो भी टर्म आपस में मल्टीप्लाई हो रही हैं या डिवाइड हो रही हैं तो पहले आपने उनकी परसेंटेज अनसर्टेनिटीज़ निकालनी होंगी और फिर उनको ऐड करना होगा। तो ये रूल है इसमें। जैसे एक एग्जांपल यहाँ पे जो टेक्स्ट बुक में उसने डिस्कस की हुई है वो रेजिस्टेंस की एग्जांपल देख रहा है कि जी रेजिस्टेंस का रिलेशन आप जानते हैं V over I, V voltage को कहते हैं, आई करंट को कहते हैं। तो ये सेकेंड ईयर के अंदर वैसे आप पढ़ते हैं। तो वोल्टेज की वैल्यू आप जानते हैं जी, वो यहाँ पे उसने जो गिवन दी हुई है 5.2, ये वैल्यू हो गई और प्लस माइनस पॉइंट वन ये उसकी एब्सोल्यूट uncertainty. इस तरह से करंट की वैल्यू point eight four plus minus zero point zero five ampere, ठीक है जी। अब आपने इनकी परसेंटेज uncertainty निकालनी है। अगेन मैं मेंशन करूंगा कि आप जो है वो प्रिसीजन और एक्यूरेसी वाला जो टॉपिक है वो वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें मैंने बताया हुआ है कि परसेंटेज uncertainty आप किस तरह से कैलकुलेट करते हैं। तो ये इसका सिंपल फार्मूला ये था कि जी एब्सोल्यूट uncertainty को मेजर्ड वैल्यू पे डिवाइड करते थे आप और 100% से मल्टीप्लाई कर देते थे। तो ये जो वोल्टेज की वैल्यू थी ये point one over five point two into hundred percent answer इसका आ जाता है जी 2%। इसी तरह से अगर आप करंट की वैल्यू निकालेंगे तो 0.05 को 0.84 से डिवाइड किया, 100% से मल्टीप्लाई कर दिया, तो आंसर जो है वो आपको तकरीबन क्या मिलेगा जी 6%, ठीक है। तो अब जो रेजिस्टेंस का आंसर होगा उसमें ये वोल्टेज और करंट का जो, जो परसेंटेज अनसर्टेनिटीज़ आ रही हैं इनको आप ऐड कर देंगे, ठीक है जी। इसका मतलब रेजिस्टेंस के आंसर में ये क्या आंसर बनेगा, तो, इसकी परसेंटेज uncertainty क्या बनेगी, दैट इज़ 8%, 6 प्लस 2 8%, ठीक है। तो अगर आप जैसे चलें रेजिस्टेंस की वैल्यू अगर निकाल लें तो आपने सिंपल वोल्टेज और करंट की वैल्यू को आपस में डिवाइड कर दिया, 5.2 डिवाइडेड बाय 0.84, आंसर आ गया 6.19। अब अगर आपसे कहा जाता है कि रेजिस्टेंस की uncertainty भी फाइंड करें तो आपने ये करना है सिंपल कि 6.19 का 8% ले लेना है। अब अगर आपको परसेंटेज लेनी आती है तो ये सिंपल है कि 6.19 को 8 से मल्टीप्लाई करें डिवाइडेड बाय 100, तो ये आंसर इसका आ जाता है जी 0.5।
तो इसका ये मतलब हुआ कि जो आपका कंप्लीट आंसर लिखा जाएगा वो 6.19 या राउंड ऑफ करके 6.2 हो गया प्लस माइनस 0.5 ओम। तो ये इसका जो है जी तरीकाकार है during multiplication and division percentage uncertainties जो होती हैं जी दे आर एडेड, और वो इस तरीके के साथ आप लोगों ने और भी बहुत सारी एग्जांपल्स हो सकती हैं। जैसे अगर, अ, सपोज फोर्स निकालनी होती, मैस और एक्सेलरेशन की वैल्यूज़ गिवन होती या उनकी परसेंटेज अनसर्टेनिटीज़ गिवन होती, तो आपने सिंपल ये करना था कि मल्टीप्लाई हो रही हैं तो बहुत सारे बच्चे वो अनसर्टेनिटीज़ को भी मल्टीप्लाई कर देते हैं या डिवाइड हो रही हैं तो डिवाइड कर देते हैं। तो आपने अभी ऊपर देखा है कि रेजिस्टेंस की एग्जांपल में हमने डिवाइड या मल्टीप्लाई नहीं किया, ऐड किया था। इसी तरह इधर भी मैस की परसेंटेज uncertainty और एक्सेलरेशन की परसेंटेज uncertainty जो आएगी उनको ऐड करेंगे तो वो फोर्स की मिल जाएगी। जैसे अगर मैं कहूँ कि मैस की 2% है, एक्सेलरेशन की 3% है, तो ऐड होके आंसर क्या आ जाएगा जी, 5% हो जाएगा। ठीक है, तो ये फ़िलहाल आज के लिए आप ये याद रखें कि during addition and subtraction absolute uncertainties are added and during multiplication and division percentage uncertainties are added. ठीक है जी, एम सी क्यूज़ में भी ये आ जाती हैं चीज़ें, तो आप लोगों ने रूल्स जो हैं अगर वो याद होंगे तो आपके लिए सॉल्व करना आसान रहेगा जी। ठीक है जी, कोई क्वेश्चन है तो आप ज़रूर मेंशन करें कमेंट सेक्शन में, और Zain physics tutorials जो है ये चैनल, इसको आप subscribe भी करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू जी, अल्लाह हाफिज़।